तो ये वीडियो आपका प्रॉपर गोरखपुर रिव्यू के ऊपर होगा और गोरखपुर में कल यानी कि कितना रेड कार्ड और कितना Green card मिला ये हम लोग देख लेंगे इसी में। और कुछ यहाँ पर मतलब फिजिकल के रिगार्डिंग आपको बताना भी है कि कैसे क्या हो रहा है, कितना पुशअप कितना स्क्वाट वगैरह मराया जा रहा है ताकि आप प्रैक्टिस करके जाएं यहाँ से, और क्या गैपिंग है क्या है सब कुछ इसमें आपको मिल जाएगा। और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, जाकर ज्वाइन हो जाइएगा, सारे बच्चे वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो हेलो भाई, आठ फरवरी का था इनका, नौ को पूरा मतलब कि दो दिन का जो टाइम लग रहा है वो होगा यहाँ पर, जैसे कि नौ वाला आपको अब रात को मिलेगा। और जिनको रिव्यू वगैरह शेयर करना होगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सअप नंबर और साथ में आप टेलीग्राम पर भी रिव्यू को शेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो ही वही आपका मतलब कि सेम प्रोसेस, साढ़े छः का एंट्री हुआ और सुबह में पैंतालीस का रिपोर्टिंग था, एक एब्सेंट हो गए बच्चे, चवालीस प्रेजेंट हुए। सबसे पहले कुछ फॉर्म वगैरह फिलअप हुआ जो होता है, और उसके बाद आपका मेडिकल स्टार्ट हुआ। डिटेल में यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अ, फिर हमारा आइडेंटिफिकेशन मार्क वगैरह और ये सब नोट किए। उसके बाद आपका सभी का तीथ चेक हुआ, कोई का भी मतलब कि सारे बच्चे का दांत चेक हुआ कि कैविटी तो मतलब कि दांत के अंदर नहीं है, ये सब जांच हुआ आपका, या कोई टेढ़ा मेढ़ा दांत ये भी आपका जांच हुआ। अब आगे चलते हैं, उसके बाद सभी का तीथ चेक हुआ, कोई कैविटी तो नहीं है, ये तो मतलब कि ये नॉर्मल सा चेकअप था, ये नॉर्मली ही हुआ, किसी को इसमें पॉइंट नहीं मिला था दांत वगैरह में। और फिर आपका ईसीजी मतलब कि इसमें कई सारे बच्चे थे जिनको पॉइंट मिला, मुझे नहीं मिला था, और ये बोले। और फिर हमारा ब्लड एंड यूरिन का सैंपल लिया गया। इसके बाद ब्रेकफास्ट का टाइम दिया गया। ब्रेकफास्ट के ठीक बाद सभी का हाइट, वेट एंड चेस्ट का मेजरमेंट हुआ। इसमें भी चार से पाँच ओवरवेट वाले बच्चे निकल गए, यानी कि पॉइंट बना उनका। अब चलते हैं जिसका चेस्ट फुलाने को बोला गया, मतलब कि बहुत ऐसे बच्चे थे जिसको चेस्ट फुलाने भी नहीं आने, ये चेस्ट जब बोला गया कि फुलाइए फाइव सेंटीमीटर, बट उनसे नहीं हो पा रहा था, तो थप्पड़ भी वहाँ पर पड़ा है उनको। तो कुछ इस तरह का कॉल रिकॉर्डिंग में आपने गोरखपुर का देखा होगा कि उन्होंने बताया कि गाली भी दे रहे हैं, आपको थप्पड़ भी पड़ सकता है, तो आप मतलब कि तैयार रहिएगा ये सब चीज़ के लिए। फिर कलर ब्लाइंडनेस का जो टेस्ट हुआ और नियर विजन, बीपी, ये सभी मतलब कि ये फौज का रूल है भाई, थप्पड़ गाली से मतलब कि दिल पर मत लेना, तुम लोग गाली भी दे सकते हैं तो इसको दिल पर नहीं लेना है, क्योंकि फौज का ये रूल ही है, तो क्या कर सकते हैं हम लोग, ठीक। तो आगे देखिए, फिर कलर ब्लाइंडनेस का टेस्ट, नियर विजन या बीपी, ये सभी का एक ही मतलब एक साथ ही चेक हुआ। बीपी में भी पॉइंट मतलब कि बहुत को पॉइंट मिला। नेक्स्ट डे दोबारा से बीपी चेक किया गया, जिस जिसको पॉइंट मिला, लेकिन जिसका नहीं था उसका री मेडिकल, यानी कि यहाँ पर बोले कि बीपी दोबारा रीचेक हुआ। उसके बाद बोले कि लेकिन जिसका सही नहीं आया, बीपी फिर से रीचेक करने के बाद भी जिसका ठीक नहीं हुआ, उनको क्या हुआ कि पॉइंट बनाकर री मेडिकल दिया गया।
नेक्स्ट, नियर विजन में दिक्कत, मतलब कि बोले कि नियर विजन में तो दिक्कत नहीं हुई किसी को, लेकिन फॉर विजन में थोड़ा सा दिक्कत है। इसमें भी आठ से दस पॉइंट बच्चे को मिले, यानी कि आठ दस को पॉइंट दिया गया इसमें, आठ दस बच्चे थे सॉरी, आपका जो पॉइंट बन गया इसमें। और सबसे स्मॉल वाले लेटर पढ़ने में दिक्कत तो हो रही थी क्योंकि लाइट इसके ठीक ऊपर ही थी। मुझे सिर्फ एक पॉइंट मिला, ईयर वैक्स के राइट ईयर में पूरी तरह से साफ़ नहीं हुआ था, तो कान भी आप लोग गोरखपुर के लिए जा रहे हैं तो साफ़ करा लीजिएगा वो, नहीं तो इनके जैसे पॉइंट बन जाएगा। इनका कान सही से साफ़ नहीं था, पॉइंट बना है इनका। और ये गोरखपुर का आई बॉक्स मैंने टेलीग्राम में भी प्रोवाइड कर दिया था बहुत पहले ही, ओके। तो नीचे से आप लोग पढ़ना स्टार्ट करिए, इसको रट लीजिएगा तो काफ़ी हेल्प मिलेगा। आई बॉक्स देखिए यहाँ पर लिख कर बोले भी हैं कि आई बॉक्स जो टेलीग्राम में था वही था, तो बोले कि यस, मतलब कि बोले कि हाँ भाई बिल्कुल वही था, ठीक। ये सब हो जाने के बाद सभी का बस में बिठाकर एयरफोर्स हॉस्पिटल ले गए। एक्सरे का फैसिलिटी वहाँ पर नहीं है तो वहाँ से आपको लेकर वो लोग जाएंगे। वहाँ काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा था, तीन चार घंटा वहाँ पर लगा। और और मैंने देखा तो मुझे कोई परेशानी नहीं हुई, शुक्रिया भाई। तो इनको आई मतलब कि आई बॉक्स ये देख कर गए थे और आराम से पढ़ कर वहाँ पर, यहाँ से अगर तैयारी करके आई बॉक्स का जाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगा आपको। अब देखिए, और Green card और रेड कार्ड का क्या सीन, तो Green card में 21 और रेड कार्ड में आपका बात करें तो 23, यानी कि 21 Green card मिला है। उस दिन 17 यानी कि 17 Green card मिला था और उसके जस्ट बाद आपका जो मेडिकल हुआ 8 तारीख को कितना मिला, 21 Green card मिला है। और आज शाम तक देखते हैं कि review में कितना Green card 9 तारीख वाला बैच को मिलता है। तो Green card 21 मिला है, रेड कार्ड आपका 23 मिला है। तो 17 से उठकर ये आपका आंकड़ा जो नंबर है 21 पर पहुंचा है। आपका एक बार 24 हुआ था, फिर 17 आया, 17 के बाद सीधे यहाँ पर 23, सॉरी 21 आया और 23 रेड कार्ड है, तो 21 आपका Green card है। तो सही उठा है थोड़ा सा गोरखपुर का मेडिकल ऊपर थोड़ा सा बेहतर हुआ है। तो मैं भी आपका कंटिन्यू ऐसा ही रहे, हम चाहते हैं कि 20 प्लस रहे तो अच्छा रहेगा, ठीक है। एक्सरे से लौटने के बाद सभी का लंच हुआ, ब्रेकफास्ट प्लस लंच पचहत्तर रुपये आपका लगेगा, ओके। उसके बाद सभी का आई नोज थ्रोट, एक मैम थी आपका मतलब कि यही चेक करती है हमेशा। और इसमें मंथ इसमें मोस्टली कोई डीएनएस का पॉइंट बना था, ठीक है। डीएनएस माइनर वाले भी बचेंगे क्या, तो बोले कि लेकिन जिसका माइनर था और सिर्फ डीएनएस का पॉइंट था तो उसे छोड़ दिया गया, उसको कोई पॉइंट नहीं मिला। और दोबारा चेक करें तो नहीं, ये दोबारा चेक नहीं, डीएनएस आपका दोबारा चेक नहीं हुआ। दोबारा में कौन सा पॉइंट चेक हुआ, तो दोबारा में सिर्फ बीपी का जांच हुआ और सीवीएस का था कोई, तो हाँ चार पांच लड़के सीवीएस वाले जो पॉइंट था उनका बा आ, मिल गया था।
आगे देखते हैं। अच्छा गोरखपुर में फ्लैट फुट माइनर वाले बचेंगे कि क्या होगा? तो इसके बाद सिंगल सिंगल सबका प्राइवेट पार्ट चेक हुआ, ठीक। आई नोज़ थ्रोट ईयर, मतलब ये सब हो जाने के बाद आपका सभी का एक एक करके प्राइवेट पार्ट चेक हुआ। दो तीन ऑफिसर रहते हैं इसको चेक करने के लिए फ्लैट फुट का। एक्सरसाइज भी काफ़ी करवा रहे हैं। और नहीं भाई एक मतलब कि एक एक डिटेल देख रहे थे, स्केल से नाप रहे थे आपका फ्लैट फुट, नॉकनी, ये सब कुछ एक एक पॉइंट देख रहे थे। प्राइवेट पार्ट में चेकअप के बाद में सबका हाथ का पसीना, नॉकनी, flat foot, hand bending यानी कि हाथ टेढ़ा एक साथ चेक हो गया। इससे पहले काफ़ी एक्सरसाइज करवाया गया। 20 स्क्वाट यानी कि 20 प्लस आपको स्क्वाट का प्रैक्टिस करके जाना है यहाँ से, ठीक। और 50 पुशअप यानी कि 50 प्लस पुशअप आपको कम से कम 60-70 पुशअप मारना है आपको। 50 प्लस पुशअप यहाँ पर हैंड रोटेट मतलब कि आपको हाथ घुमाना है पूरा, ऊपर गर्दन को घुमाना है, ये सब कुछ बताए थे आपको। मेडिकल जब आपका स्टार्ट नहीं हुआ तो उसी के पहले हमने बता देते हो एक्सरसाइज आप लोग तैयार रहिएगा। हाई जंप ये सब पंजे पर उछलने के लिए बोल देंगे। कंटिन्यू ये ब्रेक, हम पूछे कि जो पुशअप हो रहा है उसमें ब्रेक मिलेगा या लगातार मारते जाइए। तो एक्सरसाइज के ठीक बाद मैडम सबका हार्ट बीट चेक कर रही थी, ठीक है। हार्ट बीट एक्सरसाइज के बाद भी चेक हो, मतलब कि एक्सरसाइज जब करा दिया जाएगा तो आपका हार्ट बीट भी चेक होगा। और इसी में एक को पॉइंट मिला है। यही आप लोग कमेंट में पूछे थे कि सर एक्सरसाइज में कौन आउट हो गया, तो यही आउट हुए कि एक्सरसाइज करने के बाद हार्ट बीट में कोई प्रॉब्लम आया, देन इसको पॉइंट बना है, बट ये पॉइंट सीनियर स्पेशलिस्ट इसको हटा कर देंगे, मतलब कि जो री मेडिकल होगा उसके अंदर ये क्लियर हो जाएगा। और इस देखिए इस एक्सरसाइज के ठीक बाद यहाँ पर देखिए इसमें एक को पॉइंट मतलब कि इसमें एक को इसमें भी पॉइंट मिला एक्सरसाइज के बोला है, यहाँ पर क्लियर आपको दिख रहा होगा, बच्चे बताए हैं यहाँ पर कैसा पॉइंट था। नहीं एक के बाद देखिए पुशअप में ब्रेक मिलेगा आपको, मतलब एक के बाद एक बस पुशअप में ब्रेक मिल रहा है। बीस बीस का एक एक सेट लगवा रहे हैं, मतलब कि एक बार आप एक सेट में बीस पुशअप मारे, देन कुछ टाइम आपको ब्रेक मिलेगा, फिर आप एक सेट में और बीस पुशअप मारेंगे, मतलब कि दो सेट करके आपको बीस मतलब कि बीस बीस का ये चालीस पचास पुशअप आपको वहाँ पर करना पड़ेगा। और अगर कहीं भी किसी भी चीज़ में गलती करते हो तो डायरेक्ट पंद्रह पुशअप लगवा रहे हैं, यानी कि डायरेक्ट पंद्रह पुशअप बिना रुके। और कैसा पॉइंट है तो हार्ट बीट लो था एक्सरसाइज के बाद भी। और ये पॉइंट हम पूछे कि हार्ट बीट लो हो गया था, मतलब एक्सरसाइज करने के बाद देखिएगा कि आपका हार्ट बीट लो ना हो, नहीं तो इसमें भी पॉइंट बन रहा है। देखिए हार्ट बीट लो हो गया, पॉइंट बन गया यहाँ पर। और पाइल्स देखने मतलब कि ये और ये सारे की मतलब कि ये और ये सारे हो जाने के बाद दस के ग्रुप में हियरिंग का टेस्ट हुआ। और प्राइवेट पार्ट्स में पीछे का नहीं देखे, पाइल्स शुरू से ही जांच नहीं हो रहा। हमने जब से शुरू किया है review देना गोरखपुर का, पाइल्स पर ध्यान नहीं दे रहे ये लोग, तो पीछे का नहीं देखे, बस पेनिस का स्किन ऊपर से हटाएं और यही हुआ। और अच्छा सर्जरी के लिए तो हियरिंग टेस्ट में भी कुछ दूरी से फुसफुसा रहे थे, डिजिट बोल रहे थे, बस उसी को बता देना था। अच्छा सर्जरी अगर कोई मेजर नहीं था तो कोई दिक्कत नहीं, तो उनका अभी पॉइंट है, सर्जरी का अभी पॉइंट है, माइनर वाले बचेंगे, मेजर है तो बन जाएगा। मेरा आगे वाला का थ्रोट में एक सर्जरी था तो उसको भी पॉइंट दे दिया था।
अच्छा सबसे लास्ट में देखिए हियरिंग टेस्ट में भी कुछ दूरी से फुसफुसा मतलब कि सबसे लास्ट में यही था कि उसके बाद सभी को नेक्स्ट डे साढ़े सात बजे बुलाया गया। एक बार से फिर से आपको बता दें कि सीनियर स्पेशलिस्ट आपके जो डॉक्टर होते हैं नेक्स्ट डे आपका आकर Green card रेड कार्ड का फैसला करते हैं। तो जो ला जो लास्ट का डे में बुलाया गया सभी को तो उसमें eye ear nose private parts ये सब सीनियर डॉक्टर ऑफिसर चेक कर रहे थे, ठीक। और नेक्स्ट डे में जिस जिस को बीपी में पॉइंट मिला था उसको दोबारा बीपी चेक हुआ, अगर उनका सही हो जाता तो उनको Green card दे दिया जाता। और इसके बाद सभी को एक एक करके बॉडी पोस्चर देखे, ये उस समय अगर कुछ और प्रॉब्लम उन्हें दिख रहा था तो उसे फिर से चेक कर रहे थे। और इसके बाद देखिए कि एक एक बॉडी पोस्चर तो एक ये भी एक ऑफिसर चेक कर रहे थे आपका मत ये उस समय और कुछ मतलब कि फिर 12 बजे के आसपास दोपहर का समय था 12 बजे के आसपास दो ग्रुप बना दिया गया, उसमें Green card और रेड कार्ड दे दिया गया। ईसीजी और एंड बीपी में बहुत पॉइंट बना है और क्योंकि सभी काफ़ी घबरा रहे थे तो ईसीजी और बीपी में आप ख्याल रखिएगा गोरखपुर के लिए। कब तक फ्री किए तो देखिए सात बजे तक मतलब कि शाम, जिनका नौ को था वो फ़र्स्ट डे मेडिकल था तो हमारा सेकेंड डे मेडिकल था तो सभी को साथ ही छोड़ रहे थे, यानी कि सात बजे शाम को रिलीज़ किए वहाँ से, ठीक है। जो नौ तारीख वाले भी गए थे, जैसे कि कल नौ वाले गए हैं, उनका सात बजे मेडिकल मतलब कि प्रोसेस करके छोड़ा गया और इनको जो पहले Green card रेड कार्ड के लिए लाइन में खड़े थे, जिनका पॉइंट था तो उनको भी सात बजे के करीब वहाँ से छोड़ा गया। हो गया भाई, और कुछ पूछना है तो देखिए, और जिसको भी रेड कार्ड मिला उनको री मेडिकल दिया है कानपुर में, और तीन और चार मार्च को आपका री मेडिकल का डेट मिला है। स्टेशन के पास बहुत सारे होटल है, क्योंकि एयरफोर्स स्टेशन के एरिया में आसपास कोई होटल अवेलेबल नहीं है, तो आपको गोरखपुर स्टेशन जाना पड़ेगा, वहाँ से आपको बढ़िया एकदम सस्ता होटल भी मिलेगा। हाँ, एयरफोर्स स्टेशन से थोड़ा सा मतलब कि देखिए ये, ये जो होटल में रुके थे, मालकिन होटल, उनका नाम था मालकिन होटल। आप देखेंगे कि जब एयर एयरफोर्स स्टेशन के अगल बगल देखिएगा कि ये होटल है कि नहीं, मालकिन वाला। छः सौ रुपया पर डे का यहाँ पर है। तो रात को तो आपको रुकना पड़ेगा, क्योंकि सात बजे छोड़ेंगे तो आपको ट्रेन मिलेगा नहीं मिलेगा, तो आप एक रात वहाँ पर आपको गुजारना पड़ेगा। तो कम से कम आपको यहाँ पर एक दिन आपका मानकर चलिए कि पूरा मेडिकल में बीतेगा और एक दिन अगला दिन आपका रेड कार्ड Green card के लिए बुलाया जाएगा। तो एक दिन का आप स्टे लेंगे यहाँ पर, ठीक, अगला दिन बुलाया जाएगा तो कहाँ रुकेंगे, से वहाँ पर तो रुकने नहीं देगा, आपको बाहर जाना पड़ेगा, फिर वहाँ पर फिर एसएमसी आना पड़ेगा, ठीक। तो होटल में तो रहना ज़रूरी है आपका। तो कम से कम आप दो हज़ार रुपया लेकर जाएंगे तो रह सकते हैं यहाँ पर, एक रात रहिए और अगला दिन सात बजे अगर छोड़ा जा रहा है तो देखिए कि सात बजे गोरखपुर जंक्शन से ट्रेन आपका शहर के लिए निकल रही है, सात बजे के बाद कोई ट्रेन है तो आप आ जाइए, रहने के क्या ज़रूरत है वहाँ पर, फिर से पैसा लगेगा। अगर नहीं है तो आपको फिर से एक रात और गुजारना पड़ेगा तो उसमें आपका खर्च ज़्यादा आएगा, यानी कि छः छः बारह सौ रुपये हो जाएगा, ठीक। और खा पी कर आपका तीन चार सौ, पंद्रह सौ के करीब दो हज़ार लेकर जाएंगे, आराम से आपका हो जाएगा। बाकी यही था आपका पूरा बता दिए। और यहाँ पर जाने के लिए आपको सीधे एयरपोर्ट जाना है, एयरपोर्ट के जस्ट पीछे ही आपका पड़ेगा, थोड़े दूर आगे ही आपका, मतलब कि पीछे साइड में आपका एस एम सी गोरखपुर मिल जाएगा।